अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel Afreen Boutique. आज की इस वीडियो में हम 15 अगस्त Independence Day सेलिब्रेट करने के लिए इस ड्रेस को डिज़ाइन करेंगे। अगर आपको बेसिक स्टिचिंग भी आती है तो आप इस वीडियो की मदद से इस ड्रेस को डिज़ाइन कर सकते हैं। इस ड्रेस को बनाने के लिए हमने यहाँ पे टू मीटर जॉर्जेट का फैब्रिक यूज़ किया है और ये जॉर्जेट का फैब्रिक अच्छी क्वालिटी वाली है। और लाइनिंग के लिए हमने यहाँ पे half metre crepe fabric use किया है। वीडियो अच्छी तरह समझने के लिए प्लीज़ वीडियो को एंड तक वॉच करें। टॉप पार्ट की कटिंग हम लाइनिंग फैब्रिक पे करेंगे, जिसके लिए हमने फैब्रिक फोर फोल्ड में रखा हुआ है। पहले आप मेजरमेंट देख लें। Full length 42 inch, body length 13 inch, shoulder 12 inch, bust 34 inch, waist 26 inch और sleeve 16 inch. So guys cutting start करते हैं। यहाँ पर हमने बॉडी लेंथ 13 इंच लिया, वन इंच प्लस करके 14 इंच और यहाँ पे फैब्रिक की विड्थ टेन इंच की है। पहले हम शोल्डर के लिए मार्क करेंगे। शोल्डर यहाँ पे मैं सिक्स इंच पे मार्क कर रही हूँ और आर्म होल के लिए भी हम सिक्स इंच पे ही मार्क करेंगे। इस तरह से ये निशान लगाने के बाद हम एक बॉक्स रेडी कर लेंगे सिक्स इंच की और इस निशान को हम मिला देंगे। इसके बाद इसी लाइन पे हम बस्ट के लिए निशान लगाएंगे। तो बस्ट के लिए मैं यहाँ पे एट इंच पे मार्क कर रही हूँ, पॉइंट फाइव मैं कम की हूँ। इसके बाद हम यहाँ पे टू इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए देंगे और इस निशान को हम मिला देंगे। इसके बाद हम वेस्ट के लिए निशान लगाएंगे। फोर से डिवाइड करने के बाद सिक्स इंच पे मार्क कर रही हूँ और टू इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए इस दोनों निशान को हम मिला देंगे। सो गाइज़, अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कुछ भी पॉइंट समझ नहीं आया तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं जल्द से जल्द रिप्लाई दूंगी। इस तरह से ये निशान लगाने के बाद हम फ्री हैंड से बैक साइड आर्म होल के लिए राउंड शेप देंगे। इसके बाद हम अंदर की साइड से point five front side arm hole के लिए निशान लगाएंगे। इसके बाद हम शोल्डर डाउन के लिए निशान लगाएंगे। तो हमारी नेक की विड्थ जितनी है थ्री इंच पे मार्क कर रहे हैं और पॉइंट फाइव इस साइड पे मार्क करेंगे और इस निशान को तिरछे में मिला देंगे। इस तरह से निशान कंप्लीट होने के बाद हम इसकी सेम कटिंग कर लेंगे। पहले यहाँ पर हम कटिंग करेंगे बैक साइड आर्म होल की। इस तरह से कटिंग कंप्लीट होने के बाद अंदर की साइड से एक पार्ट निकाल देंगे जो कि हमारी बैक पार्ट होगी और इस वाले पार्ट को सेम डबल फोल्ड करेंगे और हमने जो निशान लगाया है यहाँ पे फ्रंट साइड आर्म होल के लिए उसे हम कट कर लेंगे। इस तरह से बॉडी पार्ट की कटिंग कंप्लीट करने के बाद इसे ओपन करेंगे। राइट साइड पे टू इंच मार्क करेंगे और लेफ़्ट साइड पे ऊपर की तरफ यहाँ पे हम थ्री इंच पे मार्क करेंगे और नेक के लिए मिडल पॉइंट हम सिक्स इंच पे मार्क कर रहे हैं। आप नेक की लेंथ जितनी रखनी चाहते हैं उतनी आप मार्क करेंगे और इस निशान को हम हल्के हाथों से राउंड शेप देते हुए बिल्कुल नीचे तक मिला लेंगे।
अगर आप यहाँ पे नेक रेडी करना चाहते हैं सिक्स इंच पे तो आप यहाँ फाइव इंच मार्क करेंगे, क्योंकि ये कटने के बाद उरेब में थोड़ी सी बढ़ जाती है साइज में। हमने थोड़ी सी डीप पहनी थी इसलिए हमने यहाँ पे सिक्स इंच पे मार्क किया है। तो इस तरह से कटिंग हुई है, ये हमारी फर्स्ट वाली पार्ट है। इसी तरह से एक और पीस हम कट करेंगे जो कि हमारी सेकेंड वाली पार्ट होगी। एक्स्ट्रा फैब्रिक हमने इस तरह से बिछा लिया है और फर्स्ट वाले पार्ट को रॉन्ग साइड से यहाँ पे मिलाते हुए रखेंगे और इसकी हम सेम कटिंग कर लेंगे। ये पार्ट्स की कटिंग अभी हमारे लाइनिंग फैब्रिक के ऊपर हुई है, इसे हम अपने मेन फैब्रिक जॉर्जेट फैब्रिक के ऊपर सेम कटिंग करेंगे। सो इस तरह से हमने मेन फैब्रिक के ऊपर भी कटिंग कर लिया है। इसके बाद हम बैक पार्ट की कटिंग भी जॉर्जेट फैब्रिक के ऊपर कर लेंगे। इसके बाद हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे, जिसके लिए हमने फैब्रिक फोर फोल्ड में रखा हुआ है। फुल लेंथ में से body part thirteen inch minus करने के बाद यहाँ पर हमारी बॉटम पार्ट की लेंथ ट्वेंटी नाइन इंच बची। वन इंच प्लस करके हम थर्टी इंच लेंगे और फैब्रिक की विड्थ यहाँ पे इलेवन इंच की है। और यहाँ पे हम वेस्ट के साइड से निशान लगाएंगे तो एट इंच पे हम मार्क कर रहे हैं निशान और नीचे के साइड पे यहाँ हम तिरछे में मिला लेंगे बिल्कुल कोने के साइड पे, इस तरह से। इस तरह से निशान लगाने के बाद हम इसकी सेम कटिंग कर लेंगे और नीचे के साइड पे हम थोड़ा सा सेप कर लेंगे। सो गाइज, इसके बाद हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे, जिसके लिए हमने फैब्रिक फोर फोल्ड में रखा हुआ है। स्लीव्स की लेंथ हमारी यहाँ पे सिक्सटीन इंच की है तो one point five inch extra मिलाकर रखेंगे और यहाँ पे फैब्रिक की विड्थ है टेन इंच। आर्म होल के लिए यहाँ पे निशान हम लगाएंगे एट इंच पे और आर्म होल शेप निशान देने के लिए हम थ्री पॉइंट टू इंच पे मार्क कर रहे हैं और इस निशान को हम हल्के हाथों से राउंड शेप दे देंगे। इसके बाद हम कफ के लिए निशान लगाएंगे तो फिटिंग नाप यहाँ पे मैं फोर इंच पे मार्क कर रही हूँ और एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए हम वन पॉइंट फाइव इंच पे मार्क करेंगे। इसके बाद हम इस निशान को हल्के हाथों से राउंड शेप देते हुए मिला लेंगे और इसकी हम सेम कटिंग कर लेंगे। सो गाइस, कटिंग कंप्लीट होने के बाद हम स्टिचिंग स्टार्ट करते हैं। इस तरह से बॉडी पार्ट में जॉर्जेट फैब्रिक के ऊपर लाइनिंग फैब्रिक मिलाते हुए रखेंगे और हाफ इंच की मार्जिन रखते हुए यहाँ पे सिलने के बाद पलट लेंगे। सेम हम अपने दूसरे वाले पार्ट पे भी करेंगे, लाइनिंग फैब्रिक के उसके ऊपर मिलाते हुए रखेंगे और हाफ इंच की मार्जिन देते हुए पीछे के साइड पलट लेंगे। ये हमने पीछे के साइड पे पलट लिया है। चाप की सिलाई लगाते हुए हर साइड पे सिल लेंगे और सेम हमने दूसरे पार्ट पे भी किया है। इस दोनों पार्ट को हम इस तरह से मिलाते हुए रखेंगे और फर्स्ट वाली पार्ट हमने ऊपर की साइड पे रखना है और नेक की लेंथ के अकॉर्डिंग यहाँ पे स्टिच करेंगे और दोनों साइड पे भी हम स्टिच कर लेंगे। अगर आपको ये नेक डिज़ाइन बनाना सीखना है तो आपको इसकी वीडियो हमारे चैनल पे मिल जाएगी। ये हैंड एम्ब्रॉयडरी है। इसके बाद हम बैक नेक रेडी करेंगे, जिसके लिए हमने लाइनिंग फैब्रिक को इस तरह से डबल फोल्ड रखना है और नेक की विड्थ हम यहाँ पे मार्क करेंगे थ्री इंच एंड नेक की लेंथ यहाँ पे फाइव इंच। आप यहाँ पे नेक की लेंथ अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इस तरह से हम एक बॉक्स रेडी करेंगे। यहाँ पे बॉक्स रेडी करने के बाद मिडल से यहाँ पे हल्के हाथों से राउंड शेप देंगे और इसकी हम सेम कटिंग कर लेंगे।
इस तरह से नेक की कटिंग करने के बाद यहाँ पे हम मेन फैब्रिक रखेंगे, जॉर्जेट के फैब्रिक, और इसके ऊपर लाइनिंग फैब्रिक मिलाते हुए नेक रेडी कर लेंगे। इस तरह से हमने यहाँ पे नेक रेडी कर लिया है, चाप की सिलाई भी लगा ली और हर साइड से भी हमने स्टिच किया है। फ्रंट वाले पार्ट को इससे मिलाते हुए रखेंगे सीधी साइड से और यहाँ पे हम शोल्डर ज्वाइन करेंगे हाफ इंच की मार्जिन रखते हुए। इस तरह से हमने शोल्डर ज्वाइन कर लिया है। यहाँ पे मैं आपको सीधी साइड से दिखाती हूँ। यहाँ पे मैंने चाप की सिलाई भी लगाई हूँ। इसके बाद यहाँ पे हम स्लीव्स अटैच करेंगे। तो स्लीव्स की जो कफ होती है उसे हमने फोल्ड करके पहले ही स्टिच कर लिया है। ये कॉमन Stitching है इसलिए हमने यहाँ पे स्किप किया है। और इसके बाद यहाँ पे सीधी साइड से मिलाते हुए रखेंगे। सेम हमने दूसरे साइड की भी कफ रेडी कर ली है और यहाँ पे सेम दूसरी साइड भी हमने स्लीव्स अटैच कर लेनी है। सो गाइस इस तरह से हमारी स्लीव्स अटैच हो गई है। यहाँ पे हमने चाप की भी सिलाई लगाई है, ये ऑप्शनल है, आप अपने अकॉर्डिंग लगा सकते हैं। इसके बाद हम फिटिंग्स के अकॉर्डिंग निशान लगाकर यहाँ पे स्टिच कर लेंगे। मैं आपको सीधी साइड से दिखाती हूँ इसका लुक। सो गाइज़ इस तरह से हमारी टॉप पार्ट रेडी हो गई है। इसके बाद हम बॉटम पार्ट रेडी करते हैं। बॉटम पार्ट के लिए हमने यहाँ पे फैब्रिक को ओपन करके अच्छे से रखा हुआ है। बैक वाले पार्ट को इस तरह से हम एक साइड पे फोल्ड करेंगे डबल फोल्ड, और सेम हम दूसरे साइड पे भी डबल फोल्ड करेंगे। इसके बाद हम नीचे की साइड से फोल्ड करेंगे और फ्रंट वाले साइड पे हम कट लगाएंगे। तो इसे हम इस तरह से डबल फोल्ड कर लेंगे और मिडल से हम एक सीधी लाइन कट लगा लेंगे। तो ऐसे इस तरह से कट करने के बाद इसे हम मिडल से भी फोल्ड करेंगे। तो ये हम डबल फोल्ड करेंगे इस तरह से। सेम हम अपनी दूसरी साइड पे भी फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के टाइम पे आप एक चीज़ का ध्यान रखेंगे, आपका जो वेस्ट का फिटिंग नाप है उसके अकॉर्डिंग आप फोल्ड करेंगे। तो आप चाहे तो यहाँ पे निशान लगाकर भी फोल्ड कर सकते हैं। हर साइड से फोल्ड करने के बाद हम नीचे के साइड पे फोल्ड करेंगे। सो गाइज़ यहाँ पे हमारी आप देख सकते हैं फोल्ड हो गई है हर साइड से, और ये हमने बिल्कुल वेस्ट के साइज़ के हिसाब से ही फोल्ड किया है। सो इस तरह से ये हमारी फ्रंट वाली दो पार्ट है। तो इसे हम ऐड कर लेते हैं, वो मैं आपको दिखा देती हूँ किस तरह से ऐड करनी है हमें। टॉप पार्ट हमने सीधी साइड से रखनी है और बॉटम पार्ट को इसके ऊपर सीधी साइड से मिलाते हुए रखेंगे। और आप चाहे तो यहाँ पे मिडल का एक निशान लगा लें, हमारी बिल्कुल परफेक्ट है इसलिए हम इसे बिल्कुल कोने से मिलाते हुए रखेंगे और इसे अटैच कर लेंगे फ्रंट में। सेम हम बैक साइड को भी अटैच करेंगे। बैक पार्ट सीधी साइड से इसके ऊपर मिलाते हुए रखेंगे और यहाँ पे स्टिच कर लेंगे। और ये हमने हाफ इंच की मार्जिन रखते हुए सिलाई करनी है। तो ये हमारी अटैच हो गई है, मैं आपको अच्छे से दिखा देती हूँ सीधी साइड से। इसके बाद हम दोनों साइड पे डोरी लूप ऐड करेंगे, जिसके लिए हमने दो पीस डोरी रेडी की है और डोरी आपने एक बड़ी साइज़ की ही लेनी है। तो ये दो डोरियाँ हमने रेडी कर ली है पहले से ही। इसके बाद हमने यहाँ पे लुपी ऐड करनी है। लुपी भी हमने रेडी कर ली है, टू इंचेस की लुपी है और ये फोर्टीन पीस है। एक साइड पे हम सेवन पीस ऐड करेंगे और दूसरी साइड पे भी सेवन पीस। तो इस तरह से हम एक पीस डोरी लेंगे, पहले यहाँ पे मिडल में ऐड करेंगे इस तरह से।
और इसके बाद हम निशान लगाएंगे यहाँ पे। तो निशान हमने 1.5 इंच पे मार्क करना है, बिल्कुल एंड से मिलाते हुए। तो मैं आपको दिखा देती हूँ किस तरह से हमने निशान लगानी है। निशान हमने 1.5 इंच करते हुए थ्री टाइम्स लगानी है, इस तरह से 1.5 इंच। सो गाइस, इस तरह से हमारी सेवन पीस लुपिया ऐड होगी एक साइड पे। इस तरह से लुपियों को हम डबल फोल्ड करके रखेंगे और नीचे की साइड पे रखते हुए इसे स्टिच कर लेंगे। इसी तरह से सेम हम दूसरे साइड पे भी अटैच करेंगे और दूसरे साइड के दोनों साइड पे भी हम सेम लुपिया लगाएंगे। सो गाइस, इस तरह से हमारी लुपिया बहुत ही अच्छे से लग गई है। इसके बाद हम डोरी अटैच करेंगे इसमें। तो डोरी किस तरह से आपने लगानी है जिगजैग करते हुए वो आप देख लें। डोरी हम मिडल वाले लुप्पी से डालना स्टार्ट करेंगे। तो इस तरह से डालते हुए दोनों डोरी को हम पहले बराबर करेंगे। बराबर करने के बाद जिगजैग करते हुए डालेंगे। इस तरह से डोरी लुप्पियों में अच्छे से डालने के बाद हमने यहाँ पे फैब्रिक की टेसल्स बनाकर लगाई है। अगर आपको इसकी वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, मैं इसकी भी वीडियो अपलोड कर दूंगी अपने चैनल पे। सो गाइज़, ये हमारी ड्रेस की फाइनल लुक है। आप हमें कमेंट करके बताएं आपको हमारी ये ड्रेस कैसे लगी। हमें तो ये बहुत ही प्यारी लग रही है। अगर आपको ये ड्रेस पसंद आई है तो आप इस ड्रेस को ज़रूर ट्राई करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.